कासगंज जनपद भर में पुलिस की धरपकड़ अभियान की गति तेज होती जा रही है। जिले के सिटपुरा थाना पुलिस ने अवैध रूप से चल रही शस्त्र फैक्ट्री पर छापामार कार्रवाई की। पुलिस टीम ने फैक्ट्री संचालकों को गिरफ्तार कर उनके कब्जे से 4 तमंचों के साथ शस्त्र बनाने वाले उपकरण भी बरामद किए हैं। कासगंज जिले पटियाली सर्कल सीओ गवेंद्र पाल गौतम के मुताबिक जनपद भर में एसपी मनोज कुमार सोनकर की निगरानी में अपराधी पकड़ो अभियान चलाया जा रहा है, ताकि जिले में हो रही आपराधिक गतिविधियों पर अंकुश लगाया जा सके। इसी आदेश का पालन करने के लिए सिटपुरा थाना प्रभारी सत्येंद्र पाल सिंह और उनकी टीम इलाके में मामूर थी। तभी खास मुखबिर से सूचना मिली, सिटपुरा अमामपुरा मार्ग पर बंद पड़े ईट भट्टा पर अवैध शस्त्र तैयार किए जा रहे हैं। इस सटीक सूचना पर पुलिस ने घेराबंदी कर जय कुमार सरसई निवासी और मोहम्मद हाशिम कमालपुर निवासी को गिरफ्तार कर लिया। साथ ही मौके से 4 बने तमंचों के साथ शस्त्र बनाने के उपकरण भी बरामद किए हैं। उन्होंने बताया कि यह शस्त्र खून खराबे के लिए तैयार किए जा रहे थे। इससे पूर्व पुलिस ने फैक्ट्री का भंडाफोड़ कर दिया। यह तमंचा जनपद के अलावा पड़ोसी जनपदों में 2500 से 3000 की कीमत में सप्लाई किए जाते थे। फिलहाल दोनों फैक्ट्री संचालकों को गिरफ्तार कर पुलिस जेल भेजने की कार्रवाई में जुट गई है।
आज सुबह मुखबिर की खास सूचना पर एसओ सिढ़पुरा द्वारा अमापुर रोड पर बंद पड़े ईंट भट्टे के पीछे से झाड़ियों में शस्त्र बनाने की एक फैक्ट्री पकड़ी गई है, जिसमें 2 तमंचे 315 बोर, 2 तमंचे 12 बोर एवं कई अधबने तमंचे एवं शस्त्र बनाने के उपकरण पकड़े गए हैं तथा मौके से जय कुमार पुत्र श्रीराम निवासी सरसई थाना अमापुर तथा मोहम्मद हासिम पुत्र मशकूर ग्राम कमालपुर थाना अमापुर को मौके से पकड़ा गया है। सभी सामानों को सील कर मुकदमा अपराध पंजीकृत किया गया है।
कासगंज से फहीम की रिपोर्ट।